नमस्कार, आप देख रहे हैं BiharNews और मैं हूं आपके साथ विशाल चौहान। इस वक्त की बुलेटिन में हम शुरुआत करेंगे कटिहार की खबरों से। तो आपको बता दें, कटिहार के आजमनगर प्रखंड के महानंदा नदी में मछुआरों को मछली पकड़ने के दौरान सोमवार शाम को संगमरमर की मूर्ति मिली। मूर्ति ब्रह्मा विष्णु महेश की बताई जा रही है। मूर्ति मिलने की खबर फैलते ही काफ़ी लोग इकट्ठा होने लगे, जिसके बाद मूर्ति मिलने की सूचना आजमनगर पुलिस प्रशासन को दी गई, जहां पुलिस प्रशासन ने बिहार में लॉकडाउन होने की वजह से भीड़ इकट्ठा न हो सके, इसको लेकर मूर्ति को अपने साथ आजमगढ़ नगर थाना ले आई ताकि लोगों का भीड़ इकट्ठा ना हो सके। मछुआरा ने बताया कि सोमवार को महानंदा नदी में मछली पकड़ने के दौरान उसने नदी में जाल डाला, तभी मछलियों के साथ एक मूर्ति भी जाल में फंस गई।
आजमनगर पंचायत में बांध के करीब, घाट के करीब, नदी के उस पार, और ये मूर्ति कोई ला के मछुआरा हमको दिया।
नदी के उस पार
वो काली जी का जहाँ मंदिर है उस मंदिर के पास और रखे।
हम लोग रखे
हम लोग जब भीड़ इतना काफ़ी होने चला, उस भीड़ के कारण हम लोग प्रशासन को ये मूर्ति सौंपे और भीड़ ना हो, समाज हमारा फ्रेश रहे।
काफ़ी हो चुके हैं ताकि भीड़ ना हो। क्या चीज़ का मूर्ति है?
ये मूर्ति ब्रह्मा विष्णु महेश का है और छः मुख का मूर्ति है।
छः मुख वाला
उस मूर्ति को समाज के बढ़िया के लिए प्रशासन को दिए।
स्थापना करेंगे,
उससे प्रशासन से हम लोग एक महीना पंद्रह दिन के बाद ये मूर्ति वापसी लेंगे।
बाद में लेंगे।
देश के प्रधानमंत्री द्वारा कोरोना वायरस को पहले ही स्टेज में रोकने के लिए इक्कीस दिन के लिए पूरे देश को लॉकडाउन कर दिया गया है, जिसका अनुपालन भी लोग कर रहे हैं। लेकिन सोशल डिस्टेंस की जागरूकता फैलाने वाले अधिकारियों के कार्य को देखिए, किस तरह बसों में ठूस ठूस कर मजदूर भेजे जा रहे हैं। सभी मजदूर अलग अलग राज्यों से आए हैं। यह वीडियो बिहार के औरंगाबाद जिले की है।
झारखंड के और बयालीस पाँच अड़तालीस सैंतालीस हो गए गया के।
है कि लाठी मारेंगे, वीडियो बोल रहा है कि लाठी मरवाएंगे, ये थोड़ी होता है लाठी मरवा देगा।
उनको चाय पानी नाश्ता और अभी लंच करा के हम लोग लगातार भेज।
मधुबनी के बेनीपट्टी थाना अंतर्गत बसैठ कैंप की पुलिस ने एक टेम्पो से बीस कार्टून नेपाली देसी शराब बरामद किया है। हालांकि चालक सहित दो अन्य लोग मौके से फरार हो गए। बसैठ कैंप के ए एस आई राजेंद्र शर्मा ने बताया कि लॉकडाउन लागू है, इसी को लेकर कैंप के पास ही चेकिंग कर रहे थे कि अनावश्यक रूप से कौन वाहन परिचालन कर रहा है। इसी बीच चेकिंग के दौरान ही एक टेम्पो आया। जब चालक को रुकने के लिए बोला तो वह नहीं रुका। पुलिस टीम ने खदेड़ कर टेम्पू को थोड़ा आगे जाकर पकड़ लिया। चालक सहित अन्य दो लोग जो टेम्पू में सवार थे वह फरार हो गए। टेम्पू की जांच में बीस कार्टून नेपाली देसी शराब बरामद हुआ। पुलिस टेम्पो को जब्त कर आगे की कार्रवाई में जुट गई है।
कैसे पकड़े?
हम लोग चेकिंग कर रहे थे बसट पुलिस कैंप के सामने। चेकिंग के दौरान मोटरसाइकिल वगैरह चेक कर रहे थे कि किसी में किसी तरह का अगर सामान नहीं जा रहा है। चेक करते छोड़ते गए। उस बीच में पास से एक टेम्पू आया, जिसमें टेम्पू को रोकने का प्रयास किया, टेम्पू चाह के नहीं रोके। भाई जबरदस्ती हमने उसको टेम्पू को रोके। रोकने के बाद देखने देखे तो उनको शराब पकड़े तो गाड़ी में शराब लोड है, नजर पड़ा शराब है। ड्राइवर कूद कर भाग चला, गाड़ी जब्त किया गया।
साथ में दो आदमी था, वो भी भाग गया।
साथ में जो उसके साथ वो भी भाग।
क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम हुआ राजेंद्र शर्मा, S I, Basat police camp Pagrahari.
पद? बस camp.
वहीं सीतामढ़ी में लॉकडाउन के बीच भी अपराधियों के हौसले बुलंद हैं। पुलिस के चुस्त पहरे के बीच बाइक पर सवार तीन अपराधियों ने मनोज कुमार गुप्ता नामक व्यवसायी को गोली मारकर गंभीर रूप से जख्मी कर दिया। घायल व्यवसायी को सीतामढ़ी के निजी नर्सिंग होम में भर्ती कराया गया। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर जांच शुरू कर दिया है। बताया जाता है कि बाइक सवार तीन अपराधियों ने इस घटना को अंजाम दिया और हथियार लहराते हुए घटनास्थल से फरार हो गए।
दो आदमी, एक आदमी जाता है रोड पर तो आप उसको डंडा चलाते हैं, तीन तीन आदमी लड़ाते हुए गाड़ी से गया और उसको गोली चला करके चला गया। अब इस पर प्रशासन देखे कि भाई उसको क्या करना है, नहीं करना है। वो उसको अविलंब जो है सो इस प्रकार से जब से दिना दिन ही निकला है तो उसको पकड़े प्रशासन।
कोरोना वायरस के संक्रमण के बाद पूरे देश में हुए लॉकडाउन से बिहार के बाहर काम कर रहे मजदूरों पर आफत टूट पड़ी है। बहुत से लोग भागते भागते दिल्ली से अपने घर आ रहे हैं। ऐसे में बहुत से लोग बाइक से तो कई लोग साइकिल से ही दिल्ली से चल दिए हैं। कई लोग तो कानपुर से होते तो कई लोग इलाहाबाद से ही साइकिल से अपने गांव पहुंच रहे हैं। सासाराम के खुरमाबाद में जिला प्रशासन द्वारा बनाया गया कैंप में भी ऐसे कई लोग पहुंच रहे हैं जो साइकिल से दूर दराज से चलकर आए हैं।
कहाँ से आ रहे हो?
दिल्ली से,
अच्छा, क्या चीज़ से आ रहे हो?
साइकिल से।
कहाँ जाना है?
बिहार जाना,
बिहार में कहाँ?
अररिया डिस्ट्रिक्ट।
ओ कहाँ? कितने दिन लगा आने में?
चार रोज।
जी कहाँ से आ रहे हैं आप लोग?
हम लोग ग्रेटर नोएडा दिल्ली से आ रहे हैं, झारखंड जाना है जी, बाइक से।
अच्छा, कहाँ जाना है? क्या चीज़ से आ रहे हैं? बाइक से ही दिल्ली से आ गए?
हाँ जी, क्या करें, वहाँ भुखमरी है, वहाँ भूखे कोई मरेगा? वहाँ पर काम धाम सब बंद हो गया है, क्या करेंगे वहाँ बैठ के इतना दिन।
क्या नाम है?
विकास कुमार नाम है मेरा।
वन विभाग द्वारा जंगल में लगाए गए ऑटोमेटिक ट्रैपिंग कैमरे से जंगल में विचरण कर रहे एक नर बाघ की तस्वीर कैप्चर हुई है, जिसके बाद वन विभाग तथा पशु प्रेमियों में खुशी की लहर दौड़ गई है। वहीं वन विभाग की टीम ने दुर्गावती जलाशय के पास भी बाघ होने की पुष्टि की थी, जब दो पालतू मवेशियों पर उसने हमला किया था। इस दौरान बाघ के मल शौच में भी बरामद हुए। इस जांच के लिए देहरादून स्थित Wild Life Institute of India भेज दिया गया था, जिसमें पुष्टि हुई है कि यह मल बाघ की ही है।
देशव्यापी लॉकडाउन के बाद आपने पुलिस की मानवता रूपी कई तस्वीर देखी होगी, लेकिन बिहार के रोहतास जिला से एक परेशान कर देने वाली तस्वीर सामने आई है। रोहतास जिला के सासाराम में जिला प्रशासन द्वारा एस पी जैन कॉलेज में कैंप बनाया गया है, जहां लॉकडाउन से परेशान तथा असहाय लोगों के खाने पीने की व्यवस्था की गई है। वहां से एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें सासाराम का एक दरोगा एक मजदूर की पिटाई कर रहा है, उसे धकिया रहा है, उसे गंदी गंदी गालियां भी दे रहा है। वीडियो में दिख रहा है कि जहां खाना बांटे जा रहा है वहां वह खाने के लिए लाइन में खड़ा है। किसी बात को लेकर दरोगा जी भड़क जाते हैं और फिर उस मजदूर को धकियाने लगते हैं और धकियाते धकियाते उसे बाहर का रास्ता दिखाते हैं। भारतीय जनता पार्टी ने कोरोना वायरस की लड़ाई में बिहार के सभी राजनीतिक पार्टियों को एक प्लेटफॉर्म पर आने की अपील की है। पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता डॉक्टर राम सागर सिंह ने मोकामा में मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि कोरोना वायरस की जंग आज विश्व के लिए बड़ी गंभीर चुनौती बन चुकी है। महासंकट की इस घड़ी में हर बिहार वासियों से लॉकडाउन पालन करना सूबे के सियासतदानों का एकमात्र कर्तव्य है।
लालू जी से मैं अपील करना चाहता हूं कि लालू जी, ये राजनीति करने का वक्त नहीं है। डॉक्टरों को अपने पद से विचलित करने का आप काम नहीं करें। मैं सारे राजनीतिक दलों से अपील करना चाहता हूं कि इस लड़ाई में सारे राजनीतिक दल अपने कार्यकर्ताओं को उतार दें कोरोना के खिलाफ लड़ाई लड़ने में और सरकार को सहयोग करें, क्योंकि बगैर सब लोगों के समर्थन का ये लड़ाई नहीं लड़ी जा सकती है। क्योंकि ये वैश्विक महामारी है, इसमें सब लोगों का साथ चाहिए। तभी जब एक एक जनता कोरोना के खिलाफ सैनिक बनकर करके लड़ाई लड़ेंगे तभी कोरोना हारेगा और भारत जीतेगा। मैं कन्हैया कुमार से भी अपील करना चाहता हूं कि कन्हैया जी, इस मरकजी मानसिकता वाले लोगों से भी आप अपील कीजिए, क्योंकि आपके काफ़ी नज़दीक हैं लोग, उनसे भी अपील कीजिए कि घर में रह करके लॉकडाउन का पालन करें और भारत को बचाने में सहयोग करें।
मोकामा नगर परिषद में कोरोना वायरस की जंग में फतह हासिल करने के लिए मुकम्मल तैयारी कर ली है। इस शहर में कोरोना वायरस को लेकर छह क्वारंटीन सेंटर का निर्माण कर लिया गया है। प्रवासी मजदूरों को चिन्हित कर इस सेंटर में आइसोलेट किया जाएगा, जहां मरीज को हर मुकम्मल सुविधा मुहैया कराई जाएगी।
कोरोना पर पीड़ित होंगे जिनकी संभावना होगी, उसके लिए क्या व्यवस्था की गई है?
हम लोगों ने मोकामा नगर परिषद क्षेत्र के लिए छः क्वारंटाइन सेंटर का निर्माण किया है और हर क्वारंटाइन सेंटर में पंद्रह बेड की कैपेसिटी है और टोटल नब्बे बेड की कैपेसिटी है।
और जो माननीय वार्ड पार्षद हैं हमारे अट्ठाईस वार्डों के, उन उनके साथ हम लोग की बराबर मीटिंग हो रही है और जब भी कोई बाहर से आ रहा है तो हम लोग सुनिश्चित कर रहे हैं कि उनको प्रॉपरली हॉस्पिटल से जांच करा के और क्वारंटाइन सेंटर में अगर रखने की आवश्यकता होगी तो हम लोग क्वारंटाइन करेंगे उनको, और इसके लिए हम लोग पूर्णतः तैयार हैं।
फतुआ पुलिस अनुमंडल के अपर पुलिस अधीक्षक मनीष के नेतृत्व में फतुआ थाना परिसर में थानाध्यक्षों, पत्रकारों और जनप्रतिनिधियों की एक बैठक आयोजित की गई, जिसमें ए एस पी ने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि कोरोना जैसे गंभीर बीमारी से बचने के लिए सभी लोग घरों में रहकर लॉकडाउन का पालन करें। इस बीमारी से बचने के लिए हमें समाज में लोगों को जागरूक करना ही एकमात्र रास्ता है, तभी इस महामारी को मात देकर जीता जा सकता है।
प्रतिनिधि और जनता के जो लोग हैं, लोग के माध्यम से हम लोगों ने मिलकर के आज ये तय किया है कि हर गांव में जो क्वारंटाइन सेंटर बन रहा है, उस क्वारंटाइन सेंटर में लोग जो लोग रहेंगे उनकी एक लिस्ट बनाई जाएगी, उनको आवश्यक बेसिक सुविधाएं मुहैया कराई जाएगी। उसके लिए एक प्रशासनिक और पुलिस पदाधिकारी रहेंगे और अगर क्वारंटाइन सेंटर से कोई चौदह दिन से पहले निकलता है तो उसके विरुद्ध हम लोग एफ I R करेंगे और आवश्यक कानूनी कार्रवाई करेंगे। साथ साथ समाज में लोगों को जागरूक करके ये हम लोग तय करेंगे कि लोग घरों से बाहर नहीं निकले, लॉकडाउन का पूरी तरह से अनुपालन करें। और जनता के द्वारा जो शिकायत आई है कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के दुकानदार अगर कोई गलती करते हैं, अगर कोई जमाखोरी करते हैं, मुनाफाखोरी करते हैं, तो मेडे जो मार्केटिंग ऑफिसर है उनके साथ पुलिस पदाधिकारी के द्वारा रेड किया जाएगा, उनको जेल भेजा जाएगा और उनकी संपत्ति को, उनके यहाँ जो अनाज मिलेगा उसके साथ साथ उनकी जो संपत्ति है उसको सीज भी करेंगे, ताकि समाज में ये मैसेज जाए कि इस आपदा की स्थिति में किसी तरह की मुनाफा मुनाफाखोरी और जमाखोरी नहीं की जाए। उसके साथ साथ हमारा जो हॉस्पिटल है, हॉस्पिटल में जिला पदाधिकारी महोदय के आ, की मदद से उनके आदेशानुसार हम लोग प्रयास करेंगे कि चौबीस इंटू सेवन मतलब चौबीसों घंटे यहाँ डॉक्टर्स रहें, जो भी डॉक्टर हैं यहीं रहें, नर्सेज यहीं रहें और जो भी लोग जाते हैं उनकी प्रॉपर हेल्थ चेकअप हो, अगर उनको भेजना है तो प्रॉपर एम्बुलेंस के माध्यम से हम लोग हायर सेंटर को भेजें। साथ साथ जो रेंटर्स हैं, जो यहाँ पे किसी कारण से किराए पे रहते हैं, उनको किसी तरह की परेशानी नहीं हो, इसके लिए अनाउंस हम लोग करेंगे और नगर पंचायत या नगर परिषद के जो अध्यक्ष हैं, कार्यपालक पदाधिकारी हैं, उसके माध्यम से हम लोग ये संदेश देंगे कि इस महीने अगले एक महीने तक किसी तरह का किराया नहीं लेना है, किराए के कारण किसी व्यक्ति को परेशानी नहीं हो। इसके बाद जो लोग हाशिए पर छूट गए हैं, जो लोग किसी कारण से पी डी एस सिस्टम में नहीं है, जो लोग किसी कारण से बहुत ही गरीब हैं, उनको हम लोग समुदाय की मदद से, प्रशासन की मदद से एक कम्युनिटी किचन डेवलप करेंगे और ये सुनिश्चित करेंगे कि हर व्यक्ति तक खाने का सामान पहुंचे, भूखे सोने की नौबत किसी को नहीं आए। इसके लिए मेरे तरफ से और यहाँ के लोगों की तरफ से एक सम्मिलित प्रयास होगा। और मेरा विश्वास है कि यहाँ के लोगों ने जिस तरह का जोश दिखाया है, यहाँ के लोगों ने जिस तरह का समर्पण दिखाया है, जो जनप्रतिनिधि हैं, प्रशासनिक पदाधिकारी हैं, हमारे प्रेस और मीडिया के बंधु हैं, इन लोगों ने जिस तरह का कंसोलिडेटेड अप्रोच दिखाया है, उससे फतुहा में हम लोग कोरोना से जीतेंगे और फतुहा में एक भी व्यक्ति कोरोना के चलते या कोरोना के किसी प्रभाव के चलते न भूखे मरेगा, न भूखे सोएगा, न इलाज के अभाव में किसी तरह की कोई प्रॉब्लम।
एक तरफ जहां लोग दिन पाई पाई जोड़ने में लगे रहते हैं, वहीं मसौढ़ी लखीबाग मोहल्ले का रहने वाला बारह वर्षीय बालक पुरुषोत्तम राज ने अपनी इच्छाओं एवं अरमानों को तिलांजलि देते हुए कोरोना वायरस से पीड़ित लोगों के लिए प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री राहत कोष में पच्चीस पच्चीस सौ रुपये सहयोग देने का काम किया है। BiharNews परिवार पुरुषोत्तम राज को दिल से सैल्यूट करता है।
मेरा नाम पुरुषोत्तम राज है। मेरे पिता का नाम लाल बाबू चौधरी। मैं मसौढ़ी में रहता हूँ, लखीबाग। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी और बिहार के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार लगातार लॉकडाउन के पालन को लॉकडाउन को बिहार पूरे देशवासी को बोल रहे हैं कि लॉकडाउन के पालन करें, लेकिन बिहार के पूरे लोग लॉकडाउन के पालन नहीं कर रहे हैं। मैं प्रधानमंत्री राहत कोष में और मुख्यमंत्री राहत कोष में मैं अपना कुल्लक तोड़कर पच्चीस पच्चीस सौ प्रधानमंत्री राहत कोष में और पच्चीस सौ मुख्यमंत्री कोष में देना चाहता हूँ।
फिलहाल इस वक्त की बुलेटिन में इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहें BiharNews. नमस्कार।